फिल्म कलंक पर लगा कलंक एक बार फिर मुश्किल में पड़ी बिग स्टारर फिल्म लगता है मल्टी स्टारर फिल्म कलंक के लिए मुश्किलों का दौर खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है एक के बाद एक फिल्म के लिए मुसीबतें बढ़ती जा रही है अगर आप भूल गए हैं तो बॉलिवुड रिपोर्टर आपको एक बार फिर याद दिला दे कि इस फिल्म के सेट पर सबसे पहले शूटिंग के वक्त वरुन धवन के इंजड होने की खबर सामने आई थी इसके कुछी दिनों बाद सेट पर शूटिंग के वक्त आलिया भत के भी पैर में चोट लग गई थी मामला यहीं खत्म नहीं हुआ था आलिया के बाद आदित्या रोय कपूर भी जखमी हो गए थे अभी सब ठीक चल ही रहा था कि एक बार फिर कुछ ऐसा हो गया है कि फिल्म की शूटिंग रुग गई है लगातार बारिश के चलते फिल्म के लिए बनाया हुआ सेट गिर गया है और इससे प्रेडिूसर्स को काफी नुकसान पहुचा है जिसकी वज़ा से एक बार फिर फिल्म की शूटिंग अभी टाल दी गई है बॉलिवुड रिपोर्टर आपको बता दे कि ये सेट मुंबई के अंधेरी के चित्रकूर्ट ग्राउन में बनाया गया था जहां फिल्म के थर्ड शेडूल के कुछ सीन्स शूट होने थे 31 जुलाई से फिल्म की टीम 20 दिन का शेडूल शूट करने वाली थी लेकिन अब शूटिंग को दो हफ़ते के लिए पोस्पॉन कर दिया गया है क्योंकि उन सभी के स्टार्स के डेट्स पर फिर से काम करना है जिनके सीन एक साथ शूट करने है लेकिन अब मेकर्ष ने शूट शूरू करने के पहले बारिश के रुकने तक का फैसला किया है बता दें कि इस सेट को अमरिता लाल ने डिजाइन किया था अब सेट को पहुँचे नुकसान के चलते इसे तोबारा बनाया जाएगा इसके बाद ही फिल्म की शूटिंग शुरू हो पाई की और अब इस इंसिडेंट की वजह से फिल्म की शूटिंग तकरीबन नवंबर तक खत्म होगी वहीं फिल्म 19 अप्रेल 2019 को रिलीज होगी